तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं क्लास नाइन्थ में जो हमारा JSTSE का पेपर होता है उसका देखने क्लास नाइन्थ के लिए है देख लीजे अब हम इसमें देखते हैं कि हमारी इंस्ट्रक्शन क्या होती है पेपर करने के लिए प्रेश्ण पुस्तिका खोलने से पहले निम्न निर्देशों को द्यान पूर्वक पड़ें मतलब यह सब अच्छे से पढ़ लीजिए क्यूंकि आपको इसके हिसाब से पेपर करना होगा तो देख लीजे केवल नीले काले बॉल पॉइंट पैन का प्रयोग कले गलत उत्तर के लिए नेगटिव मार्किंग नहीं है तो जब आप यह पेपर करेंगे तो उसको भरने के लिए यहाँ पर OMR sheet मिलती है इसके answers भरने के लिए तो उसमें आपको नीले या काले बॉल पॉइंट पैन का ही यूज करना है और इस पेपर में नेगटिव मार्किंग नहीं होती है उसके बाद देखते हैं question हमारा दूसरा निर्देश क्या है तो दूसरा निर्देश है कि हमारे इसमें दो भाग होंगे भाग एक और भाग होगा सामान ने जान जीके के लिए और जोंसरा निर्देश रिल्देश क्या है वह विषय दक्षता के लिए मतलब हमारे उसमें सबच्ञेक से related question आएंगे तो जो हमारा जीक है उसमें वह स्वेस्टी है्टौन से और जो हमारे सब्च्ञे क्या है और ओंते से इस प्रश्ण पुस्तिका में दो तो प्रश्ण दिये गए हैं, सभी प्रश्णों के उत्तर देना अनिवार हैं, मतलब आपको पेपर में 200 questions दिये जाएंगे और उन सभी 200 questions को आपको करना होगा, उसके बाद है चार विकल्पों में से केवल एक ही सही विकल्प को नीले काले ball point pen की मदद से चायंकित करें, तो आपको हर question के लिए 4 option दिये जाएंगे और उन 4 में से आपको एक option भरना होगा, वो भी या तो नीले या फिर काले ball pen से भरना होगा, ठीक है, तो आप देख लीजे जो आपको OMR sheet भरनी है, उसमें आपको ऐसे पूरा गोला color करना है, आप ऐ ऐसे करेंगे तो आपका वो गलत हो जाएगा, तो आपको ऐसे करके पूरा circle को cover कर देना है, ठीक है, तो अब देख लेते हैं, उसके बाद है, आवेदन पत्र तता OMR पत्र में स्रेणी ST, SC, NPH का अंतर आपकी परिक्षा की सदस्यता को अभैद कर सकता है, तो जो आपने वो OMR sheet में लिखते हैं, ST, ST वगेरा, तो उससे आपका paper cancel हो सकता है, तो वो सब चीजें ना लिखें, उसके बाद लिखा है, परिक्षारती एक बार लगाए, गईत्रुटी पूर्ण, उत्तर को किसी भी प्रकार, रगड, ब्लेड, मिटाने वाली वस्तु, शुएत, रंजक, खोरचना, इत्यादी से परिवर्तित नहीं कर सकता, तो अगर आपने एक बार OMR sheet में किसी answers को circle कर दिया, तो उसके बाद आप उसको किसी भी तरीके से change नहीं कर सकते हैं, आप सोचो कि उसको रगड दें, या फिर ब्लेड से खोरच दें, या फिर वाइटनर लगा दें, य आप जो रफवर करना चाते हैं, उसके लिए आपको extra page मिलेगा, जिस पर आप कर सकते हैं, उसके बाद लिखा है, कृपिया OMR पत्र परिक्षा संपन होने पर कक्ष निर्खशक को देने के पश्चात ही जाएं, सभी प्रशन पुस्तिकाओं को अपने साथ ले जाएं, तो हमें अपने साथ ले के जाना होता है, उसके बाद लिखा है, निर्धारित प्रशन पत्र को उसकी निर्धारित समय सीमा में ही OMR पत्र पर चायांकित करें, तो आपको इस पेपर को करने के लिए 4 घंटे मिलते हैं, और उस 4 घंटे में ही आपको सारे questions के answer देने होते हैं, औ आप OMR sheet के लिए कोई अलग से time नहीं दिया जाएगा, तो सारे questions ध्यान से करिएगा, और देख लीजेगा कि आपका time सही समय पे हो जाए, सारे questions और OMR sheet भी साथ के साथ भरते जाएगे, उसके बाद लिखा है, इलक्ट्रोनिक सैयत्रों संगणानक मोबाइल इत्यादी का प्रयोग पूर्णताहा निशेधित है, मतलब आप paper देते हैं वक्त किसी भी electronic gadget या फिर computer या mobile किसी का भी यूज नहीं कर सकते, यह सब कुछ बिलकुल मना है, तो यह हमने देख लिए कि जो हमारा class 9 का JST SE का paper होत है उसको करने के लिए क्या निर्देश होते हैं, तो चलिया झाल किसी मतली ल talk होते हैं, इसको हमारी के लिचे लिए ठाल कि ओू रिवा जो हमारी के लिवे लिए बूल सबस्संदा επाण सबस्क्र प्रभ нами झाल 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 झाल